नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट डाटा लीक से शुरू करते हैं। पिछले कुछ सालों में जैसे जैसे हम डिफेंस सेक्टर में धीरे धीरे तरक्की करने लगे हैं, वैसे वैसे से डाटा लीक और सिक्योरिटी रिलेटेड इशू भी सामने आने लगे हैं। कुछ दिन पहले की एक बात है, एक अपडेट सामने आया था जिसमें बताया गया था कि अभी सोलर इंडस्ट्रीज की वेबसाइट को हैक कर लिया गया था और उसमें हमारी इंडियन डिफेंस सिस्टम की जो डाटा था उसको चुरा लिया गया था, जिसमें ब्रह्मोस मिसाइल से लेके अस्त्र मार्क टू की बूस्टर सेक्शन की डाटा भी मौजूद थी और उसको चुरा लिया गया था। इसके बाद अभी एक और अपडेट भी सामने आया था जिसमें बताया गया था कि अभी Armenia की कुछ ऑफिसर्स की तरफ से स्वाति वेपन लोकेटिंग रडार की टेक्नोलॉजी को भी किसी फॉरेन क्लाइंट के साथ शेयर कर दिया गया था। आप सभी को पता होगा कि Armenia की तरफ से भारत से स्वाति वेपन लोकेटिंग रडार को खरीदा गया था, जिनको 2020 से भारत की तरफ से डिलीवर करना शुरू किया गया था और ये सिस्टम अभी Armenia के पास ही मौजूद है। जिसके बाद अभी Armenia की मीडिया की तरफ से एक रिपोर्ट सामने आया था जिसमें बताया गया था कि Armenia की army के कैप्टन थे जिनकी तरफ से स्वाति वेपन लोकेटिंग रडार की डाटा को किसी के साथ एक्सचेंज किया गया था। तो इस बात को लेकर अभी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की तरफ से भी एक स्टेटमेंट को इशू किया गया था जिसमें बताया जा रहा है कि इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि सबसे पहले तो Swati radar की जो सीक्रेट टेक्नोलॉजी है या जिन भी टेक्नोलॉजी को सीक्रेट रखने की ज़रूरत था उनको Armenia के साथ शेयर नहीं किया गया था। वो तो बस उसको खरीदते थे और उसको ऑपरेट कर रहे थे। जैसे कि हम किसी गाड़ी को खरीदते हैं और उसको ऑपरेट करते रहते हैं, बदले में हमें थोड़ा बहुत पता होता है जिसमें गाड़ी कौन सी होती है, इसका इंजन कितने सीसी का होता है या कितना पावर ये प्रोड्यूस करता है या फिर कब इसको सर्विस करना होती है, हमको पता होता है। ठीक वैसा ही सिस्टम यहाँ पर Swati radar के साथ भी है। तो Armenia को इस रडार के बारे में ऐसी कोई सेंसिटिव डाटा हमारी तरफ से शेयर नहीं किया गया था, तो उसको शेयर ही नहीं कर सकते थे। बाकी अभी जो इन्फॉर्मेशन Swati radar के बारे में लीक होने की बात किया जा रही है, कोई डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि सारी इन्फॉर्मेशन पहले से ही डीआरडीओ की तरफ से पब्लिक डोमेन में पब्लिश कर दिया गया था, जो कि पब्लिक डोमेन में पहले से अवेलेबल है। तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है और ना ही इससे हमारी Swati radar की फर्दर एक्सपोर्ट के ऊपर कोई खास असर पड़ने वाला है। अगला अपडेट QRSAM की तरफ से। रिसेंटली QRSAM को लेकर कई अपडेट सामने आ चुके थे और रिसेंटली इसको दो से तीन बार टेस्ट भी किया जा चुका है और पिछले साल जून से लेकर सितंबर के बीच किए गए इसकी टेस्ट के बाद इसे army में इंडक्ट करने के लिए क्लियरेंस दे दिया गया था। लेकिन वहीं पर कुछ मीडिया रिपोर्ट भी सामने थी, इसमें बात बताया गया था कि इस दौरान QRSAM की परफॉर्मेंस अच्छा नहीं पाया गया था और खास करके इसकी लो अल्टीट्यूड परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्ट्री नहीं पाया गया था और ये हेलीकॉप्टर को टारगेट करने में फेल हो गया था। लेकिन इसको लेकर डीआरडीओ की तरफ से कोई भी ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं किया गया था। अभी इसको लेके भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की तरफ से बताया गया कि अभी QRSAM की तरफ से सभी यूजर ट्रायल को कंप्लीट किया जा चुका है और अभी army की तरफ से इसको फॉर्मली ऑर्डर किया जा सकता है। उम्मीद किया जा रहा है कि 2023 के अंदर ही QRSAM को खरीदने के लिए एक ऑफिशियल ऑर्डर को साइन कर दिया जाएगा और 2024 से 2025।
के अंदर इसको army को डिलीवर करना शुरू किया जाएगा। इसको प्राइमरीली Indian Army की तरफ से ऑपरेट किया जाने वाला है और इसको अभी हमारे उसका एक एयर डिफेंस सिस्टम को रिप्लेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि मेनली हमारे आर्मर्ड यूनिट्स को या मैकेनाइज्ड यूनिट को दुश्मन की लो फ्लाइंग एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टर या ड्रोन से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने वाले हैं। अगला अपडेट भारत और Russia की तरफ से है। आप सभी को पता होगा कि भारत और Russia के बीच AK-203 राइफल्स के लिए एक बहुत ही बड़ी डील को साइन किया गया था, जिसमें करीब करीब 6.5 लाख के आसपास राइफल को खरीदा जाने वाला था। इसी बीच जेंस डिफेंस की तरफ से पब्लिश किए गई रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि अभी Russia की तरफ से बताया गया कि भारत को AK-203 rifle deal के अंदर सप्लाई किए जाने वाले पहले बैच को डिलीवर करने के लिए Russia भी पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अभी पहले बैच के अंदर भारत को करीब 5000 राइफल को डिलीवर किया जाएगा और इन सभी राइफल को भी यूपी की कोरा में बनाए गए Indo Russian rifle limited facility में बनाया गया है। इन राइफल्स में अभी करीब करीब 70% के आसपास indian सिस्टम मौजूद है, लेकिन वक्त के साथ साथ इसको आगे चल के बढ़ाने का कोशिश भी किया जा रहा है, जो कि इंडिजिनस कंटेंट आगे चल के 100% तक होने वाले। लेकिन अभी की बात करें तो अभी ये राइफल हमको करीब करीब 91,000 के आसपास पर यूनिट के हिसाब से पड़ रहे हैं, लेकिन जैसे कि आगे चल के हम इसको 100% लोकलाइज कर लेंगे तो आगे चल के इसकी यूनिट कॉस्ट 10 से 12 हज़ार के आसपास रिड्यूस हो सकता है। अगला अपडेट फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट को लेके है और अभी हम Russia की तरफ से रिसेंटली अनाउंस किए गए नए single engine fifth generation aircraft यानी कि su-75 या checkmate के बारे में बात करने वाले हैं। आप सभी को पता होगा कि अभी एरो india शो के दौरान यूएस की तरफ से अपनी F-35 को भारत भेजा गया है और इसके बाद एक खबर सामने आया था कि शायद अभी इस दौरान यूएस की तरफ से भारत को F-35 के हेविली कस्टमाइज्ड वेरिएंट को ऑफर किया जा सकता है। फिलहाल इसको लेके अभी तक भारत की तरफ से यूएस की तरफ से कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं दिया गया है, पर अभी Russia की तरफ से एक अपडेट सामने आ चुका है जिसमें बताया जा रहा है कि अभी Russia की तरफ से जल्दी से जल्दी भारत को अपनी su-75 यानी कि checkmate एयरक्राफ्ट को ऑफर करने की तैयारी किया जा रहा है। और Russia की तरफ से ऑफिशियली बात कंफर्म किया जा चुका है कि एरो india शो के दौरान रशियन एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन और सुखोई डिजाइन ब्यूरो की तरफ से एक high level delegation team Bharat आने वाली है, जो कि su-75 की डिटेल प्रेजेंटेशन के साथ भारत आ रहे हैं और इसी दौरान इनका जो मेन प्रायोरिटी होने वाला है वो su-75 को भारत को ऑफर करना है। इससे पहले भी भारत और Russia एक साथ मिलकर su-57 को डेवलप करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन फाइनली इसमें से भारत जो था वो 2018 से पीछे हट गया था। लेकिन अभी Russia की तरफ से सीधे तौर पर su-75 को भारत को खरीदने के लिए ऑफर देने की बात की गई है। अभी indian एयरफोर्स को करीब 114 मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की ज़रूरत है, जिसमें अभी तक su-75 को Russia की तरफ से ऑफर नहीं किया गया और इस टेंडर में अभी तक Russia का पोजीशन इतना अच्छा भी नहीं, जिसमें Russia की तरफ से अभी मिग 35 और su-35 पार्टिसिपेट कर रहे हैं। लेकिन अगर वो su-75 को सेम टेंडर में भारत को ऑफर कर पाते तो अभी के लिए इकलौता फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट होने वाला है जिसको मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के टेंडर में ऑफर किया जाएगा, जो कि again next generation hypersonic weapon के साथ भी भारत को ऑफर किया जाएगा। तो इसे जरूर भारत आगे चल के कंसिडर कर सकता है। लेकिन प्रॉब्लम ये कि अभी भी जो एयरक्राफ्ट ये डेवलपमेंट स्टेज में है और इसको 2026 में जाके इसकी पहली टेस्ट फ्लाइट को कंप्लीट किया जाएगा, तो इसका प्रोडक्शन ऑफिशियली स्टार्ट होते होते 2030 के आसपास का वक्त लग सकता है, जो कि भारत की एमका के साथ लगभग सिमिलर होने वाला है। तो उस वजह से इसे सिलेक्ट करने के लिए शायद ही भारत जा सकता है, पर फिर भी अभी जिस रेट में हम लोग मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेंडर को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, इसमें भी सिलेक्ट होने वाली एयरक्राफ्ट को हमको 2030 के आसपास डिलीवर किया जा सकता है। तो 2030 के आसपास नए 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट को खरीदने के बदले सीधे तौर पर फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट को सिलेक्ट करना एक फ़ायदेमंद सौदा हो सकता है। इसके अलावा इसको Russia की तरफ से बहुत ही कम कीमत में, यानी कि करीब 35 मिलियन डॉलर की यूनिट कॉस्ट के हिसाब से पहले लॉन्च करने की बात की गई थी, जो कि किसी भी मॉडर्न 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट के मुकाबले काफ़ी कम होने वाला। तो इन सभी पैरामीटर को देखते हुए मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेंडर में एक टफ कंपटीटर जरूर बन सकता है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।